महंगाई के मुद्दे को लेकर कांग्रेस भर में प्रदर्शन कर रही है। इसी क्रम में राजधानी Jaipur में महंगाई मुक्त भारत अभियान को लेकर कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव और झारखंड के प्रभारी अविनाश पांडे ने मीडिया को संबोधित किया। PCC कार्यालय में Press Conference को संबोधित करते हुए अविनाश पांडे ने कहा कि आज देश में सबसे बड़ा मुद्दा महंगाई का है, लेकिन बीजेपी चुनाव में भावनात्मक मुद्दों के आधार पर वोट हासिल करती है। आज कश्मीर से कन्याकुमारी तक महंगाई की मार से जनता त्रस्त है। पांच राज्यों के चुनाव परिणाम के बाद ऐसा लगता है जैसे महंगाई बढ़ाने का लाइसेंस केंद्र सरकार को मिल गया हो। चुनाव परिणाम के बाद रोज पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं। कांग्रेस पार्टी संसद से सड़क तक इस मुद्दे को लेकर जनता की आवाज बनकर प्रदर्शन कर रही है। कृषि रसायनों पर कर बढ़ाकर केंद्र सरकार ने बासठ करोड़ किसानों पर छत्तीस सौ करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ डाल दिया है। उन्होंने कहा, LPG gas cylinder, CNG, PNG, toll tax, दवाइयां, स्टील, सीमेंट, ईंट, कॉपर, ट्री, लकड़ी सभी प्रकार की वस्तुएं महंगी हो रही हैं, लेकिन केंद्र सरकार को इसकी कोई फिक्र नहीं है। यूपीए सरकार ने आर्थिक मंदी के समय भी जनता पर बोझ नहीं डाला। आज केंद्र सरकार का कोई वित्तीय प्रबंधन नहीं है। पूरी तरह से आर्थिक विफलता के चलते लगातार महंगाई बढ़ रही है। जनता को समझना होगा, नहीं तो आज श्रीलंका और पाकिस्तान जैसे हालात भारत में भी होंगे। पांडे ने कहा कि भावनात्मक मुद्दों पर बीजेपी चुनाव लड़ती है। ये चिंता का विषय है कि महंगाई चुनाव में मुद्दा नहीं बनती। Press Conference में PCC अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा कि आज आम व्यक्ति के लिए असहनीय महंगाई हो गई है। उन्होंने कहा, चाहे सरकार में मंत्री हो या संगठन में पदाधिकारी, सभी को मुखर होकर इसके खिलाफ आवाज उठानी होगी।